हेलो दोस्तों, मैं Harshita और आप देख रहे हैं twins my world care. अभी ये टॉपिक जिसके ऊपर मैं बातें करने वाली हूँ उसके ऊपर हज़ारों लोगों ने video बना दिए हैं ऑलरेडी, लेकिन मेरे साथ ये रिसेंटली हुआ था, मेरे बच्चे के साथ हुआ था। वो अभी ढाई साल का है और ये प्रॉब्लम मैंने फेस की थी, तो मुझे लगा कि ये चैनल पे video इसको ज़रूर अपलोड करनी चाहिए। कहीं ना कहीं पेरेंट्स के मन में ज़रूर ये ख्याल आता है और कभी ना कभी ये प्रॉब्लम आपको ज़रूर देखने के लिए मिलती है। अगर आपका बॉय चाइल्ड है तो आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये जो पॉइंट है इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। कई बार लोग बोलेंगे कि नहीं, ये डॉक्टरी तरह से ये अलाउड नहीं होता, इसको नहीं करना चाहिए, दिक्कतें हो सकती हैं, बहुत सारी चीज़ें मन में आ सकती हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको बोलूँगी कि नहीं, अपने तरफ से आप कोई भी कसर मत छोड़िए, क्योंकि मेरे बच्चे के साथ ये प्रॉब्लम हुई थी तो मैं नहीं चाहती हूँ कि किसी और पेरेंट्स के साथ ये प्रॉब्लम आए। हुआ क्या था कि आपको पूरे टाइम आपको अपने बच्चे का ध्यान रखना है, स्पेशली उसके प्राइवेट पार्ट्स को भी लेके, चाहे अगर वो गर्ल चाइल्ड हो या फिर बॉय चाइल्ड हो। तो अभी हम लोग स्पेशली बॉय चाइल्ड के ऊपर बात करेंगे कि उनकी जो प्राइवेट पार्ट होती है, उसकी जो फोरस्किन होती है वो अच्छी तरह से पीछे नहीं जा पाती है और इसको पीछे होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये पैक हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा और वो पीछे नहीं जाएगा तो अभी के लिए मान लीजिएगा आपको दिक्कत नहीं लग रही है, लेकिन बाद में अगर उसके बाद वाले लाइफ में वो चीज़ें दिक्कत क्रिएट कर सकती हैं। तो इसका खुलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब से आपका बच्चे का जन्म होता है उसके बाद से जब उसे मालिश आप करना शुरुआत कर देते हैं तो मालिश करने के साथ साथ आपने अपनी दादी को, नानी को, सासू माँ को, माँ को ये चीज़ें करते हुए ज़रूर देखा होगा कि वो प्राइवेट पार्ट में थोड़ा सा हल्का सा जो माइल्ड जो तेल होती है, जैसे कि ऑलिव ऑयल हो या फिर कोकोनट ऑयल हो, मैं मस्टर्ड ऑयल की बात नहीं कर रही हूँ कि मस्टर्ड ऑयल में बहुत ज़्यादा ही उसमें आप उसको क्या कह सकते हैं, जलन की भी होती है संभावना, तो आपको वो इस्तेमाल नहीं करना है। तो तेल से आपने देखा होगा कि फोरस्किन हटाते हैं, तो आपने कभी नोटिस किया है कि वो क्यों करते हैं? इसका बहुत ही लॉन्ग टर्म तक असर होता है और इसको करना चाहिए। मैं भी इसे छोड़ दी थी, मुझे भी लग रहा था कि नहीं, बच्चे की स्किन मेरी जा रही थी पीछे, तो उसको मैंने इग्नोर कर दिया, मैंने छोड़ दिया कि छोड़ो। मालिश भी बच्चों की नहीं कर पा रही थी, वीडियोस के चक्कर में, घर के चक्कर में बच्चों की मालिश नहीं हो पा रही थी, बहुत दिन हो गए थे। फिर मैंने अचानक से देखा कि मेरे बच्चे को थोड़ा टॉयलेट करने में प्रॉब्लम आ रही है और उसको वो बार बार इच कर रहा है, उसको प्रॉब्लम आ रही है। तो वहाँ पर मैंने उसको देखा कि वो उसकी जो स्किन की जो पार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा रेड हो गई है और वो खुल भी नहीं रही है। पहले जब मैं अगर मैं मालिश करती थी उसको बचपन में तो वो खुलती भी थी, क्योंकि उसमें मैं लिटरली मैं भी तेल डालती थी। बट अब जब से बिजी शेड्यूल हो गया है तो मैं उसमें ना मालिश कर रही हूँ, ना तेल लगा रही हूँ, बच्चों को कुछ भी नहीं कर रही हूँ, और उसको मैंने एज it is छोड़ दिया। छोड़ने की वजह से क्या हुआ कि वो पैक हो गया, वो दिक्कत क्रिएट करने लगा। अब मुझे होने लगी परेशानी, मुझे लगा कि नहीं, सब कुछ छोड़ छाड़ के मुझे अपने बच्चे के ऊपर ज़रूर ध्यान देना चाहिए था, ये इतना ज़रूरी पार्ट है और बच्चा मेरा परेशान है। तो एज सच उसको यूरिन करने में कोई भी ज़्यादा दिक्कतें नहीं हो रही थी, बट उसको इचिंग हो रही थी, लेकिन ये पार्ट को खुलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आज इसी video में मैं आपको बताऊंगी कि मैंने अपने बच्चे की जो बंद हुई थी वो पार्ट, उसको मैंने कैसे खोला।
तो देखिए उसमें आपको कंटिन्यूस जिस तरह से आप पहले मालिश किया करते थे, आपको कुछ बूंदे वहाँ पर डाल के उसको ऊपर नीचे हल्के हल्के हाथों से करना है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि बेबी का मेरा वो बंद हो चुका था, तो उसको आप सडनली एक बार में आप नहीं कर सकते थे क्योंकि पूरी तरह से पैक था। तो उसमें मुझे टाइम लगा, हाँ 10 से 15 दिन का वक्त लगा, लेकिन धीरे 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 मैंने उसको सरकाना शुरू कर दिया। जैसे कि आप इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझ लो, हल्का हल्का उसको सरकाना शुरू कर दिया। स्टार्टिंग में नहीं हो रहा था, दिक्कतें हो रही थी, बहुत मुश्किल हो रही थी, बट फिर भी आपको उसको हल्के हल्के हाथों से करना है, घबराना नहीं है, एक बार में मत करिएगा। बच्चे की स्किन बहुत ही नाजुक होती है, तो वो उसको फटने का भी या फिर उसको इन्फेक्शन होने का चांसेस बन सकता है, तो आपको ये सब नहीं करना है। कोशिश करिए, धीरे धीरे कोशिश करिए, दिन भर में कम से कम 2 से 3 बार आपको मालिश ज़रूर करनी चाहिए। हाँ, ये पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन स्पेशली उसके प्राइवेट पार्ट में आपको 2 से 3 बार मालिश ज़रूर करनी चाहिए। तो उससे होता क्या है कि वो फोर स्किन धीरे धीरे करके सरकना शुरू हो जाती है। जैसे आपका बच्चा अगर नहाने भी जाता है तो ऐसे केस में आप पानी के धार को भी, जैसे मान लीजिए कि आपने बच्चे को लिटा दिया अपने गोद पे, पानी के धार से भी आप उसे हल्का हल्का सा पीछे की तरफ उसका फोरस्किन करते रहिए। कोई भी चीज़ ओवरनाइट आपको नहीं होगी, दिक्कत है, परेशानी है तो आपको वक्त लगेगा, लेकिन आपको मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि आप माँ हैं। तो आप धीरे धीरे उसकी फोरस्किन को पीछे करते जाइए। नहाने के समय में भी हो सके तो थोड़ा अच्छी तरह से जो बेबी की जो सोप होती है उसे आप उसकी प्राइवेट पार्ट को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से साफ़ करिए। साफ़ होने के बाद जब वो नहा के निकल जाए उस समय फिर उसको हल्की सी चिकनाई लेके ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करें या फिर कोकोनट का इस्तेमाल करें और उसको फिर से 1-2 बार 3 बार कर कर के कर कर के आप उसको कोशिश करते रहें। 10 दिन के अंदर अंदर आपके बच्चे की स्किन अगर बंद है तो वो खुल जाएगी डेफिनेटली। मेरे बच्चे की खुल गई भगवान की कृपा से, अभी वो ठीक है और आप लोग भी आशीर्वाद दीजिएगा कि मेरा बच्चा ठीक रहे। अगर कुछ बच्चे से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरे केयर के चैनल पे आप सारे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं उनके ऊपर डेफिनेटली वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगी। आज का नंबर है 7558, तो उसको ज़रूर टाइप करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching twins my world care.